हेलो एवरीवन, आज हम घर पर बाज़ार से भी बढ़िया मिठाई बनाएंगे। सिर्फ 10 मिनट बनने में लगेगा और मुंह में घुल जाने वाला मिठाई है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है।
और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे हमने गाजर को धो करके टुकड़ों में काट लिया है और अब हम इसे मिक्सी के जार में डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो कप कटे हुए गाजर लिया है। इसमें हमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है, हम इसे ऐसे ही पीसेंगे। पहले आप रुक रुक करके पीसें और फिर इसे तेज़ चलाकर पीस लें तो ये ऐसा बारीक पीस करके तैयार हो जाएगा। तो अब हमें इसे पकाना है। तो पैन में सबसे पहले हम घी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच घी लिया है। सबसे छोटे वाले चम्मच से हमने दो चम्मच घी लिया है। और जैसे ही घी मेल्ट हो जाए हम इसमें डाल देंगे पिसा हुआ गाजर। और घी में गाजर को हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेना है। मैं इसे बहुत ही कम घी में बना रही हूँ, आप चाहें तो और भी घी डाल सकते हैं। और इसके बाद हम डाल देंगे वन फोर्थ कप चीनी। चीनी डालने के बाद ये पानी छोड़ता है और बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, चार से पाँच मिनट में ये पक करके तैयार हो जाता है। तो अब हम इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। तो यहाँ पे मैंने दस रुपये वाला एक पैकेट मिल्क पाउडर लिया है, इसे डाल देंगे। इसे डालने से इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे आप मिल्क पाउडर की जगह पे दो से तीन चम्मच मलाई डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। और इसे हम चलाते हुए ऐसे थोड़ा सा मैश करते रहेंगे। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये इकट्ठा ना होने लगे, मतलब कि इसमें थोड़ी सी बाइंडिंग आ जाए। अभी आप देख सकते हैं ये कैसे एक दूसरे में चिपक रहा है, मतलब कि हमारा मिश्रण तैयार है। तो अब हम इसे ले चलेंगे जमाने के लिए। तो यहाँ पे ट्रे में मैं थोड़ा सा भुना हुआ तेल डाल दूँगी, आप इसे थाली में भी जमा सकते हैं। और नीचे तेल डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, मैं डाल रही हूँ ताकि ज़्यादा अच्छा लगे। और इसके ऊपर से डालेंगे तैयार किया हुआ गाजर। चम्मच के पीछे थोड़ा सा घी लगा लेंगे ताकि मिश्रण इसमें चिपके नहीं। और इसे हम ऐसे फैलाते हुए चिकना करेंगे। इसे हम रख देंगे साइड में और चलते हैं दूसरे प्रोसेस में। तो यहाँ पे पैन में हम एक चम्मच घी डालेंगे, छोटा चम्मच है।
आधा कप हम इसमें दूध डालेंगे और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आधा कप मिल्क पाउडर। किसी भी ब्रांड का मिल्क पाउडर आप ले सकते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे जब तक कि इसमें का गुठलियाँ अच्छी तरह से ख़त्म ना हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं गुठलियाँ अच्छी तरह से ख़त्म हो गई है और ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। यहाँ पे आप दूध को भी गाढ़ा करके ले सकते हैं, लेकिन उसमें ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो अब हम यहाँ पे दो चुटकी हरी इलायची का पाउडर डाल दिए हैं और इसी के साथ एक चम्मच चीनी डालेंगे। ज़्यादा चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है, मिल्क पाउडर भी मीठा होता है तो थोड़े से चीनी से काम चल जाएगा और इसे इकट्ठा होने तक हमें पकाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इकट्ठा होना शुरू हो गया है, बस इतना ही पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। आप इसे ऐसे गोली बनाकर भी देख सकते हैं। जब ये गोली बन जाए मतलब कि बर्फ़ी जमने के लिए तैयार है। इसे हम सेट किए हुए गाजर के ऊपर डाल देंगे। चम्मच के पीछे घी लगाएँगे और इसे भी फैलाते हुए चिकना कर लेंगे। अच्छी तरह से चिकना करने के बाद हम इसके ऊपर से डालेंगे कटे हुए पिस्ता। आप अपने मनपसंद के अनुसार ड्राई फ्रूट्स इसके ऊपर से डाल करके सजा सकते हैं और चम्मच से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि इसमें चिपक जाए और इसे हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद आप इसे ऐसे कर दें ताकि आसानी से निकल जाए। बहुत ही आसानी से निकल गया, आप देख सकते हैं, और बहुत ही टेस्टी है। सावधानी से हम इसे पलट लेंगे ताकि टूटे नहीं। और अब हम इसे कट कर लेंगे। तो आप अपने मनपसंद के अनुसार इसे कट कर सकते हैं। पहले मैं ऐसे निशान लगा देती हूँ, उसके बाद हम इसे काट लेंगे। इस आसान सी रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा। आप इसे बनाकर फ्रिज में आठ से दस दिन के लिए रख सकते हैं। आप इसे बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं, जो दूसरा टाइम होता है स्नैक्स का। बच्चे घर का खाना खुशी से खाएँगे, आप भी खुश और बच्चे भी खुश। ऐसी और रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।